क्वेश्चन है, एक घड़ी का अंकित मूल्य 600 रुपये है। एक दुकानदार दो क्रमिक छूट देता है और 459 रुपये में घड़ी बेचता है। यदि पहली छूट 10% है तो दूसरी छूट कितनी है? मान लेंगे दूसरी छूट x प्रतिशत है। घड़ी का अंकित मूल्य है 600 रुपये और इस पर पहली छूट 10% की है तो छूट हो जाएगी 90/100 गुणा दूसरी छूट x प्रतिशत है तो छूट हो जाएगी 100 माइनस x बटे 100 और इसका विक्रय मूल्य है 459 रुपये। 0 से 0 कट जाएंगे, एक 0 से एक 0 कट जाएगा, 100 माइनस एक्स बराबर हो जाएगा 4590/54। 9 से भाग दे देंगे, 6 बार जाएगा, इसमें दे देंगे, ये हो जाएगा 510। 6 का भाग दे देंगे 510 में तो ये हो जाएगा 85। 100 माइनस एक्स बराबर हो जाएगा 85, तो एक्स बराबर आ जाएगा 100 माइनस 85 बराबर 15%। तो दूसरी छूट हो जाएगी 15%। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा।